नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में सूखे की आहट, तेरह जिलों में शुरू नहीं हुआ रोपा। Jharkhand एक बार फिर सूखा का संकेत दे रहा है। मानसून आए करीब एक माह हो गया, इसके बावजूद अब तक सामान्य से आधा के करीब ही बारिश हो पाई है। बारिश की स्थिति ठीक नहीं होने के कारण अब तक राज्य के तेरह जिलों में रोपा तक शुरू नहीं हो पाया। वहीं जहां रोपा हुआ है वह भी छिटफुट। कुछ जिलों में सीधी बुआई से धान की खेती शुरू हो पाई है। राज्य में 15 जुलाई से अगस्त के पहले सप्ताह तक रोपा करने का अनुकूल समय माना जाता है। मानसून और रोपा की स्थिति देखते हुए कृषि विभाग भी अलर्ट हो गया है। स्थिति पर नजर रखने का निर्देश सभी जिला अधिकारियों को दिया गया है। बता दें, संताल परगना में स्थिति कुछ ठीक है, प्रमंडल की स्थिति बहुत ही खराब है। पलामू प्रमंडल के तो एक भी जिले में रोपा तक नहीं हो पाया। Jharkhand में इस वर्ष कृषि विभाग ने 18 लाख हेक्टेयर में धान लगाने का लक्ष्य रखा था। इसकी तुलना में 2 लाख हेक्टेयर में ही अब तक धान लग पाया है। Jharkhand में पेपर लीक करने वालों को 10 साल की सजा के साथ एक करोड़ तक जुर्माना। प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक की घटनाओं और नकल रोकने के लिए राज्य सरकार नकल विरोधी कानून बना रही है। इसके लिए विधानसभा के मानसून सत्र में विधेयक लाने की तैयारी है। बता दें, राजस्थान, गुजरात व उत्तराखंड की तर्ज पर कानून निर्माण का प्रस्ताव तैयार किया गया है। प्रस्ताव में पेपर लीक करने का दोषी पाए जाने पर 10 वर्षों का कारावास और एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाकर दंडित किया जा सकता है। परीक्षाओं में नकल कराने का दोषी पाए जाने पर संबंधित विद्यार्थी को भी तीन वर्ष तक के कारावास का प्रावधान किया जा रहा है। वहीं दोषी छात्र पर एक लाख रुपए तक अर्थदंड और अगले दो वर्षों तक परीक्षाओं में शामिल होना प्रतिबंध करने का दंड भी दिया जा सकता है। कैबिनेट की आगामी बैठक में इस प्रस्ताव पर मुहर लगाई जा सकती है। फिलहाल राज्य में Jharkhand एग्जाम कंडक्ट रूल 2001 प्रभावी है। इसके तहत पेपर लीक और परीक्षाओं में नकल के लिए मामूली सी दंड का प्रावधान है। दोषी के लिए अधिकतम छह माह का कारावास और तीन हजार रुपये तक का जुर्माना ही निर्धारित है। Cm Hemant के पत्र पर बाबूलाल का कटाक्ष, कहा महालूट की सीबीआई जांच के लिए भी लिखे खत। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने मणिपुर घटना को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से राष्ट्रपति को लिखे गए पत्र पर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री थोड़ी और हिम्मत दिखाए और अपने पापों की पोटली भी खोले। श्री मरांडी ने पूछा है कि Jharkhand में जो महालूट हुई है, क्या उसकी जांच सीबीआई से कराने के लिए सीएम केंद्र सरकार को पत्र लिखेंगे? संताल परगना में घुसपैठियों ने कब्जा कर लिया है, क्या इस संबंध में जांच के लिए सीएम केंद्र सरकार को कहेंगे? आदिवासी समाज का अस्तित्व को बचाने के लिए क्या एनआरसी का समर्थन करेंगे हेमंत सोरेन? बंगाल में भी एक महिला के साथ दरिंदगी हुई है, उस पर कंठ खोलेंगे।
साहेबगंज के बरहेट में हेडमास्टर पर दसवीं की छात्रा से यौन शोषण का आरोप, बाबूलाल के ट्वीट से गरमाया मामला। साहेबगंज जिला अंतर्गत बरहेट थाना क्षेत्र के एक स्कूल में प्रधानाध्यापक द्वारा दसवीं कक्षा की नाबालिग छात्रा के साथ छेड़खानी का मामला प्रकाश में आया है। जानकारी के अनुसार छात्रा को प्रधानाध्यापक मोहम्मद शमशाद अली किसी बहाने से कक्षा में बुलाया करता था। बीते 20 जुलाई को स्कूल परिसर में शिक्षक ने छेड़खानी की। वह पूर्व में भी कई छात्राओं के साथ इस प्रकार की हरकत कर चुका है। पीड़ित छात्रा दो दिनों से स्कूल नहीं जा रही थी। जब उसके परिजनों ने पूछा तो उसने प्रधानाध्यापक के गलत हरकत के बारे में बताई। तभी नाबालिग छात्रा के पिता ने कुछ ग्रामीणों को यह बात बताई और ग्रामीण एकजुट हो गए। बता दें, शनिवार सुबह नाबालिग छात्रा के पिता और ग्रामीण एकजुट होकर विद्यालय पहुंचे और प्रधानाध्यापक से पूछताछ की तो उसने इनकार करते हुए ग्रामीणों को ही धमकी देने लगा। इस पर ग्रामीण उग्र हो गए, जहां जमकर मारपीट कर दी गई। जहाज से उफनती गंगा नदी में कूद गई महिला। रविवार की सुबह राजमहल मानिक चक के बीच उफनती गंगा में एक विवाहिता के कूदने की खबर सामने आई है। महिला ने जहाज से गंगा में छलांग लगाई है। बता दें, उफनती गंगा में कूदने वाली महिला की पहचान पुणे में रहकर काम कर रहे राजमहल थाना क्षेत्र के फेलू टोला निवासी नूर जमाल की पत्नी फुलेरा बीबी के रूप में हुई है। महिला की उम्र इक्कीस साल बताई जा रही है। बता दें, समाचार लिखे जाने तक फुलेरी बीबी के जीवित या मृत होने से जुड़े किसी जानकारी की पुष्टि नहीं हो पाई। इस संदर्भ में थाना प्रभारी कुंदन कांत विमल ने बताया है कि फुलेरा बीबी ने गंगा में छलांग लगाने से पहले अपना मोबाइल पास बैठे राजमहल थाना क्षेत्र के हाजी पीर अली टोला निवासी फैसी खातून को दिया था। जानकारी के आधार पर फैसी खातून और उसके भाई बारिक शेख को थाने लाकर पूछताछ की जा रही है। पलामू में कोबरा को बोरी में बंद कर अस्पताल पहुंचा युवक। Jharkhand के पलामू में कोबरा ने एक व्यक्ति को डस लिया। इसके बाद पीड़ित के बेटे ने सांप को बोरी में बंद किया और अस्पताल पहुंच गया। इमरजेंसी वार्ड में जाकर युवक ने डॉक्टर को सांप दिखाकर कहा कि इस सांप ने मेरे पिता को काटा है। यह नज़ारा देख डॉक्टर हैरान रह गए। इस मामले में युवक का कहना है कि सही इलाज के लिए सांप लेकर आया, जिससे कि डॉक्टर ठीक से पिता का इलाज कर सके। देवघर एयरपोर्ट से उनचालीस कछुओं के साथ तीन तस्कर गिरफ्तार। देवघर जिले के कुंडा थाना अंतर्गत देवघर एयरपोर्ट के गेट के पास से उनचालीस कछुओं के साथ तीन तस्करों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। कुंडा थाना प्रभारी प्रवीण कुमार ने देवघर वन विभाग को इस बारे में जानकारी दी है। वन विभाग के अधिकारी कहते हैं कि देवघर एयरपोर्ट के पास तीन व्यक्ति कछुआ की खरीद बिक्री करने का काम कर रहे थे। इसकी जानकारी के बाद देवघर हवाई अड्डा के मुख्य गार्ड ने उन्हें रोक कर रखा है। कुंडा थाना को सूचना मिलने पर पुलिस ने तीनों तस्करों को जांच के बाद गिरफ्तार कर लिया है।
Jharkhand शिक्षक नियुक्ति में बड़ा बदलाव, जे टेट पास अभ्यर्थियों को बदलनी होगी भाषा। राज्य में Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से छब्बीस हजार सहायक आचार्य नियुक्ति के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई। शिक्षक नियुक्ति को लेकर वर्ष 2013 व 16 में Jharkhand में शिक्षक पात्रता परीक्षा हुई थी। इन परीक्षाओं में जिलावार जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा का विकल्प विद्यार्थियों को दिया गया था। इसके आधार पर विद्यार्थी किसी एक भाषा से जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा से परीक्षा में शामिल हो सकते थे। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा में जिन भाषाओं का विकल्प दिया गया था, उनमें से आठ भाषा इस बार शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में शामिल नहीं है। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल जिन आठ भाषाओं को शिक्षक नियुक्ति में शामिल नहीं किया गया, उनमें मगही, अंगिका, भोजपुरी, मालतो, बिरहोरी, असुर, भूमिज भाषा शामिल हैं। अब इन भाषाओं से जे टेट पास अभ्यर्थियों को अपनी भाषा बदलनी होगी। भाषा बदलाव का विकल्प नहीं मिलने पर उक्त अभ्यर्थी नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल नहीं हो पाएंगे। Ranchi में 23 से 25 जुलाई तक बादल। Jharkhand की राजधानी Ranchi में आज से लेकर 25 जुलाई तक बादल छाए रहेंगे। कुछ कुछ जगहों पर हल्की वर्षा भी होने की संभावना है। इसके साथ ही कुछ जगहों पर गरज के साथ बौछार भी पड़ सकती है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर होने के कारण 27 से 29 जुलाई तक Jharkhand में अच्छी वर्षा देखने को मिलेगी। इसका असर राजधानी में भी दिखेगा। उन्होंने बताया है कि Ranchi में लगातार तेजी से वर्षा कम हो रही है। इसका एक मुख्य कारण पेड़ों की अंधाधुंध कटाई और कंक्रीट वाले भवन हैं। बता दें, चाईबासा, जमशेदपुर और सरायकेला क्षेत्र में रविवार को दिन में आसमान में बादल छाए रह सकते हैं। Jharkhand की आधी जनसंख्या को बसों में मिलेगा मुफ्त यात्रा का लाभ। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के तहत राज्य सरकार ग्रामीण इलाकों में एक बड़ी आबादी को मुफ्त यात्रा का तोहफा देने की योजना पर काम कर रही है। इसके तहत पुराने रूटों के साथ साथ कई नए रूटों की पहचान भी की गई, जिस पर बसों का परिचालन होगा। बता दें, इन बसों पर एक बड़ी आबादी को मुफ्त यात्रा का लाभ दिया जाएगा और इनकी संख्या कुल यात्रियों के हिसाब से आधे के बराबर हो सकती है। बस संचालक ऐसे यात्रियों से भाड़ा नहीं वसूलेंगे और बदले में राज्य सरकार उन्हें नियमित तौर पर राशि का भुगतान करेगी। सरकार ने उन वर्गों की पहचान कर ली है जिन्हें मुफ्त में यात्रा का लाभ दिया जाएगा। बसों के संचालकों को अनुमानित तौर पर कम से कम 40 प्रतिशत टिकटों के एवज में राज्य सरकार भुगतान करेगी। यह आंकड़ा बदल भी सकता है। पाँच साल से परफॉर्मेंस नहीं देने वाले अस्पतालों और लापरवाह डॉक्टरों पर होगी कार्रवाई। Jharkhand में स्वास्थ्य व्यवस्था को दुरुस्त करने के प्रति सरकार संवेदनशील और गंभीर है। Jharkhand कैसे स्वस्थ और समृद्ध बने, इसके लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। अब खराब परफॉर्मेंस वाले वैसे सरकारी अस्पताल जो पाँच सालों से स्वास्थ्य सेवा नहीं दे रहे हैं, उन पर शिकंजा कसेगा। उन अस्पतालों को चिन्हित कर वहां की सेवाओं को दुरुस्त किया जाएगा। वहीं जो लापरवाह कर्मी और चिकित्सक हैं उन पर कार्रवाई होगी। ये बातें Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने देवघर सर्किट हाउस में कही है। बता दें, बन्ना गुप्ता ने कहा है कि गरीबों को उनके गांव पंचायत में ही सस्ती दवा उपलब्ध हो, इसके लिए सरकार हर पंचायत में दवा दुकान खोल रही है। सरकार की कोशिश होगी कि इन दवा दुकानों में जेनरिक दवाएं उपलब्ध रहे।
यू डैश डाटा देने का आज अंतिम दिन। यू डैश प्लस के माध्यम से भारत सरकार को Ranchi के विद्यार्थियों का डाटा शत प्रतिशत उपलब्ध कराने का लक्ष्य हासिल करना मुश्किल हो रहा है। भारत सरकार ने 23 जुलाई तक डाटा कार्य को अंतिम रूप से पूरा करने का निर्देश दिया है, लेकिन अभी तक Ranchi जिला ने छियासी पॉइंट दो छः प्रतिशत ही कार्य पूरा किया है। ऐसे में एक दिन में चौदह प्रतिशत डाटा कार्य करते हुए शत प्रतिशत का लक्ष्य हासिल करना मुश्किल है। बता दें, भारत सरकार के अधिकारियों ने शनिवार को ऑनलाइन बैठक में बताया है कि इस कार्य को जल्द से जल्द पूरा कर लेना है, इसके लिए अब और समय नहीं दिया जा सकेगा। बता दें कि Ranchi के स्कूलों को 31 मार्च को ही डाटा कार्य ई विद्यावाहिनी पोर्टल के माध्यम से पूरा करने का निर्देश दिया गया था। Jharkhand शिक्षा परियोजना Ranchi की ओर से इस संबंध में कई बार स्कूलों को रिमाइंडर भेजा गया, लेकिन कार्य पूरा नहीं हो सका। धन्यवाद।